दोस्तों नमस्कार। बाड़मेर में मां और उसकी बेटी के शव पानी के टाके में मिले हैं। पीहर पक्ष ने ससुराल पक्ष पर हत्या कर शव टाके में डालने का आरोप जो है वह लगाया है। पुलिस ने जब शव को बाहर निकाला तो मां बेटी आपस में लिपटे हुए थे। पीहर पक्ष के आने के बाद पांच घंटे बाद शव को टाके से बाहर निकाला गया। घटना बाड़मेर जिले के सदर थाना इलाके के नोख गांव की शनिवार दोपहर एक बजे की है। महिला सेल डीएसपी अरविंद जागिड़ ने बताया कि शनिवार दोपहर को सूचना मिली थी कि नोख ग्राम पंचायत के रतनानी भादुआ की ढाणी में एक विवाहिता और उसकी बच्ची का शव टांके में गिरा हुआ मिला है। मौके पर पहुंचे तो मृतकों के राई उम्र 25 वर्ष, पत्नी रमेश और चार साल की बेटी भावना का शव खेत में बने टाके में पड़े थे। टांका घर से करीब 50 मीटर दूर खेत में बना हुआ है। इस पर पीहर पक्ष को सूचना दी गई। उनके आने के बाद ही उनके दोनों के शव जो है वो पानी के टांके से बाहर निकाले गए। मां बेटी के शव दोनों आपस में लिपटे हुए थे। पीहर पक्ष की तरफ से जो रिपोर्ट दी गई है उसमें राई को दहेज के लिए प्रताड़ित कर मारने की और पति रमेश के राई की जेठानी के साथ अवैध संबंध होने का आरोप जो है वह लगाया है। पुलिस ने रिपोर्ट के बाद मामले की जांच पड़ताल शुरू कर दी है। मृतका की शादी करीब साढ़े चार साल पहले हुई थी। पुलिस ने दोनों के शवों को रात को बाड़मेर हॉस्पिटल की मोर्ची में रखवाया गया है। मृतका के पीहर पक्ष की रिपोर्ट के आधार पर आगे की कार्रवाई जो है वह की जाएगी। पुलिस प्रारंभिक जांच में टाके में डूबने से मौत होने की वजह जो है मान रही है। पोस्टमार्टम के बाद ही क्लियर होगा कि मारपीट हुई है या नहीं। मृतका की शादी 19 अप्रैल 2019 को हुई थी। टांका करीब जो है घर से 50 मीटर दूर जो है खेत में बना हुआ है। अब आगे आप वीडियो में सुनिए महिला सेल के वृत्ताधिकारी अरविंद जागिड़ का क्या कहना है। जुड़े रहे तमाम प्रकार के अपडेट के लिए द खटक के साथ। मैं आपका साथी जसवंत सिंह शिवकर।
ऐसा है, कल दोपहर में सूचना मिली थी कि नोख हल्के में रत्नानी भादुआ की ढाणी में एक महिला और बच्ची बच्ची के साथ में उसने आत्महत्या कर ली है पानी के टाँके में कूद कर। तो सूचना मिलने पे सदर थानाधिकारी सत्यप्रकाश जी और मैं मैं जाब्ता के वहाँ मौके पे पहुँचे थे। जाके देखा तो महिला दिन का समय था, उस समय पता तो नहीं चल पाया। फिर जैसे अंधेरा हुआ तो हमें पता चला अंदर एक महिला और बच्ची दोनों यूँ गले मिले हुए और डूबे पानी के अंदर दिखाई दिए। लड़की के पीहर पक्ष को सूचित किया गया। पीहर पक्ष ने कहा कि भी हम लोग आए, उसके बाद में ही बॉडी को बाहर निकालें। तो शाम को करीब साढ़े सात आठ बजे पीहर पक्ष आया वहाँ पे, तो हमने दोनों की बॉडी को टाँके से बाहर निकाला। प्रथम दृष्टया तो डूबने से मृत्यु लग रही है, लेकिन अब पोस्टमार्टम होगा। दोनों की बॉडी को हमने कल रात को ही मौके से यहाँ मोर्ची रूम में रखवाया है। पीहर पक्ष ने अभी तक कोई रिपोर्ट दी नहीं है। रिपोर्ट मिल जाए तो उसके हिसाब से आगे जो भी कानूनी कार्रवाई है, विधि सम्मत कार्रवाई है, वो की जाएगी।
महिला की शादी कब हुई थी और बच्ची की उम्र क्या थी?
हाँ, महिला की शादी जैसा कि उसका पीहर पक्ष बता रहा है 2019 में हुई थी, तो करीब करीब पाँच से छः साल हुए हैं और बच्ची की उम्र भी करीब चार से पाँच साल के आसपास है।